नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए यहाँ पे हम कुछ प्रश्नों को हल करें और ये प्रश्न क्यों खास हैं? क्योंकि ये प्रश्न हमें घात के रूप में दिए गए हैं। अब देखिए प्रश्न है कि सत्रह की घात दो और सत्रह की घात पांच का आपको गुणनफल निकालना है। देखने में काफी जटिल प्रश्न लग रहा है ये, इसलिए जटिल लग रहा है क्योंकि सत्रह की घात दो यानी सत्रह को खुद से ही दो बार यहाँ गुणा किया गया और सत्रह की घात पांच यानी सत्रह को पांच बार खुद से गुणा किया गया और इसका गुणनफल हमें निकालना है। तो अगर आप सोचिए कि हम इस तरीके की क्रिया करेंगे तो एक बहुत ही कठिन बात हो जाएगी कि पहले तो हम इतना लंबा एक गुणनफल निकालें और उसके बाद उसको घात के रूप में भी लिखें। तो एक यहाँ पे काफी आसान सी मैं आपको बात बता देती हूँ कि अगर आप इस दिए गए कथन में से हर जगह से ये ब्रैकेट हटा दें तो आप ये कह सकते हैं ना कि सत्रह को ही सात बार गुणा किया जा रहा है और इसलिए ये सत्रह की घात सात हो जाएगा। तो आपको बहुत ज्यादा प्रयत्न करने की आवश्यकता नहीं है और इस तरीके के प्रश्न का एक सीधा सरल सा उत्तर हम लिख सकते हैं कि सत्रह की घात सात। मतलब अगर हमें दो ऐसे संख्याओं का गुणनफल करना है जिनकी नीचे दी गई संख्या समान है, सिर्फ ऊपर दी गई संख्या अलग-अलग है, घात में दी गई संख्या अलग-अलग है, तो घात वाली संख्याएं जो हैं वो योग हो जाती हैं। इसी प्रकार से अगर हम यहाँ पे दिए गए दूसरे प्रश्न पे ध्यान दें जिसमें हमें घात के ऊपर घात दिया गया है, मतलब हम पांच की घात दो को कितनी बार खुद से यहाँ पे गुणा कर रहे हैं, सात बार गुणा कर रहे हैं पांच की घात दो को। सोचिए कितना बड़ा प्रश्न है अगर आप इसे करने बैठ गए।
फिर से यहाँ पे हमारे पास एक सरल उत्तर ये है कि अगर आप पाँच की घात दो के साथ सात बार इस तरह से गुणा कर रहे हैं, इसका मतलब कि आप पाँच और पाँच के गुणनफल को ही इतनी बार दोहरा रहे हैं। और अगर आप यहाँ पे पाँच की घात गिनेंगे तो कितनी बार हो जाएगा? दो के यहाँ पे जो जोड़े हैं उनको सात बार दोहराया गया, यानी कि पाँच की घात चौदह। तो अगर हम इसको एक सूत्र के रूप में याद रखें तो ये बात कही जा रही है कि अगर घात के ऊपर घात है तो उत्तर में जो घात है वो गुणनफल हो जाएगी और पाँच की घात चौदह हमें उत्तर मिल जाएगा। इसी प्रकार अगर हम तीसरे वाले प्रश्न पे ध्यान दें तो तीसरे प्रश्न में हमसे कहा गया है कि आपके पास दो संख्याएँ हैं जिनका संख्या तेईस समान है। तो जो हमारे पास आधार संख्या है वो बराबर है, परंतु इस बार फिर से हमारे पास जो संख्या घात में है वो अलग अलग है और इस बार भाग लिया गया है। तो तेईस को दस बार भाग, तेईस को दस बार गुणा किया गया और तेईस को सात बार गुणा किया गया और इन दोनों को आपस में भाग किया गया। तो देखिए नीचे सात बार आ रहे हैं तो ऊपर के भी सात बार जो तेईस हैं वो तो एक दूसरे से यहाँ से कट जाएँगे, परंतु तीन बार जो तेईस है वो बच जाएँगे। और तीन बार तेईस का आशय हुआ तेईस की घात तीन। इसलिए हम ये लिख सकते हैं कि इस दिए गए प्रश्न का उत्तर हो जाएगा तेईस की घात दस माइनस सात, जो कि है तेईस की घात तीन। इसके पश्चात हमारे पास एक और प्रश्न है और इस प्रश्न में हमें दो संख्याएँ अलग अलग दी गई हैं और इनकी घात समान है। देखिए इसका क्या आशय हुआ कि सात को हमने तीन बार इस तरह से गुणा किया और नौ को भी हमने इस बार तीन बार ऐसे गुणा किया। तो हम ये भी तो कह सकते हैं कि सात और नौ के गुणनफल को हमने तीन बार गुणा कर लिया, अर्थात हमारे पास उत्तर आ जाएगा कि ये है सात गुना नौ की घात तीन। तो इस प्रकार से जो जटिल प्रश्न होते हैं जो कि घात के रूप में हमें दिए होते हैं, हम उनको सरल बना सकते हैं। और अगर इन्हीं प्रश्नों को जो हमने यहाँ पे हल किए हैं इनसे हम कुछ सूत्र निकालना चाहें तो वो कुछ इस प्रकार हो जाएगा कि अगर हमारे पास कोई समान आधार वाली दो यहाँ पे पद गुणा किए जा रहे हैं जिनकी घातें अलग अलग हैं, तो जो भी परिणाम होगा उसमें समान आधार के साथ सिर्फ घातें जो हैं वो योग कर दी जाएँगी। अगर इस प्रकार से आपके पास एक संख्या है जिसकी ऊपर एक घात है और पूरी संख्या के ऊपर एक और घात है, तो आप परिणाम स्वरूप निकाल सकते हैं कि दो घात, दोनों घातों का गुणनफल हो जाएगा। अगर हमारे पास दो इस तरीके से पद हैं जिनमें अलग अलग घात हैं परंतु आधार एक ही है, तो जब आप उसका भाग लेंगे तो भागफल में आपके पास घातों का शेषफल आ जाएगा। और अगर आपके पास दो अलग अलग संख्याएँ हैं जिनकी घातें समान हैं और आप उनका गुणनफल निकालेंगे तो आप उन संख्याओं का गुणनफल निकाल करके एक ही घात यहाँ पे रख सकते हैं।
अब देखिए, जो नियम हमने यहाँ पे समझे वो सिर्फ़ ऐसा नहीं है कि पूर्णांकों पर ही आधारित हैं या पूर्णांकों पर ही लागू होंगे। उन नियमों को हम इस तरीके के प्रश्नों पर भी लागू कर सकते हैं जहाँ पे हमारे पास जो घात है वो परिमेय संख्या के रूप में हो। तो नियम अनुसार अगर हम पहला प्रश्न हल करने का प्रयास करेंगे तो आप देख सकते हैं कि दो की घात यहाँ पे है दो बटे तीन और इसको हम गुणा कर रहे हैं दो की घात एक बटे तीन से, तो क्योंकि आधार एक ही है तो जो घातें हैं वो जुड़ जाएँगी और घातों में आप देख सकते हैं कि जो हर है वो समान है, तो सिर्फ़ हम अंश को इस तरह से जोड़ देंगे और जो कि बन जाएगा तीन बटे तीन यानी कि एक, तो दो की घात एक यानी कि दो, और यही हमारे पास उत्तर हो जाएगा। अगर आपको ये बात समझ में आ गई है और सारे नियम आपको घात के समझ में आए हैं तो आप वीडियो को पॉज करिए और खुद ही इसको हल करने का प्रयास करिए। अगर अगले प्रश्न की ओर बढ़ें तो यहाँ पे हमें घात के ऊपर घात मिल रही है और इसका परिणाम स्वरूप घातों का हमें गुणनफल लेना पड़ेगा जो कि हो जाएगा तीन की घात चार बटे पांच। तो यही उत्तर आ गया कि तीन की घात चार बटे पांच होगा। इस प्रश्न की ओर बढ़ें तो समान संख्या के ऊपर घातें अलग अलग हैं और हमें भागफल निकालना है, तो जो भी घात है जब हम उसे भागफल निकालेंगे तो दोनों के बीच का अंतर ले लेंगे। पांच और तीन का एलसीएम हो गया पंद्रह, तो ये हो जाएगा तीन माइनस पांच और जो कि हो जाएगा सात की घात माइनस दो बटे पंद्रह। मैं यहाँ पे आपको एक और नियम बताना चाहती हूँ कि अगर आपके पास कोई घात जो है वो एक नकारात्मक संख्या आ जाती है तो आप व्युत्क्रम लेकर के इसको सकारात्मक बना सकते हैं और इसलिए आपके पास उत्तर जो है वो इस प्रकार से आ जाएगा। आखिरी प्रश्न की ओर बढ़े तो दो संख्याएँ जिनकी घात समान है तो आप इनका सिर्फ गुणनफल ले लीजिए और इसको यहाँ पे घात लगा दीजिए। तो सत्रह को अगर हम तेरह से गुणा करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा दो सौ इकतीस, तो ये दो सौ इकतीस की घात एक बटे पांच।